जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। तीन बज के उनचालीस मिनट। सबसे पहले मैं निफ्टी दिखा देता हूँ आपको। BANKNIFTY अच्छा खासा एक सौ सैंतीस पॉइंट माइनस में बंद हुआ। निफ्टी आज खाया पिया कुछ नहीं, ग्लास तोड़ा बारह आना, मतलब आज कुछ भी नहीं हुआ निफ्टी में। देखा जाए तो एक पॉइंट प्लस में है ओवरऑल क्लोजिंग, लेकिन अगर आप देखो कल की क्लोजिंग भी 939.05 थी, आज 940 है, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा एक पॉइंट का, ठीक है। आज लेकिन इसने आज 26,000 को छू के दिखा दिया, छब्बीस हज़ार ग्यारह रुपया पचपन पैसा ये इसने हाई बनाया है। अब मुझे लगता है ये हाई जो है वो कल नहीं टूटेगा। अब ये नवरात्रा के एंड तक ये हाई रह जाएगा। नवरात्रा के एंड तक आपको ये हाई टूटता हुआ नहीं दिखना चाहिए, अगर कल की डेट में नहीं टूटता है तो, कल की डेट में, ठीक है। अगर नहीं टूटता है तो अब नवरात्रा के एंड तक, नवरात्रा स्टार्ट होगा शायद 3 या 4 अक्टूबर से, एंड तक, एंड तक यानी कि 9 दिन का चलता है, तो 12-13 अक्टूबर तक तो ये हाई अब नहीं टूटेगा, एटलीस्ट इतना मैं कॉन्फिडेंट हूँ। अगर कल नहीं टूटता है तो कल एक चांस है सुबह, वरना नहीं टूटेगा। लेकिन अब देखते हैं कल हो क्या सकता है, ये तो मैं आपको स्क्रीन से बताया। आज मैंने 26,000 का पुट दिलवाया और लिखा है, इसको स्टॉप लॉस भी हटा दीजिएगा, आप सोचिएगा एक सौ पैंतीस रुपये हमने गंवा दिया। ये इसलिए बोला है कि मुझे एक्सपायरी के नज़दीक जो 26 तारीख को परसों एक्सपायरी है, ये पच्चीस छः सौ के आसपास आता हुआ दिखता है मुझे, 400 पॉइंट यहाँ से नीचे जो आज का हाई है, ठीक है। अब दिखा देता हूँ मैं आपको कुछ कि निफ्टी का तो चलो आज हो गया। अब हम लोग चार्ट में देखते हैं पहले कि क्या फॉर्मेशन बना है। आज की निफ्टी की कैंडल बिल्कुल टाइम पास कैंडल है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। बल्कि ऊपर की वीक बड़ी है। अगर हेकन आशी में कोई सिग्नल दिया है क्या? नहीं दिया, लेकिन कैंडल छोटी हो गई है, चलो सिग्नल नहीं दिया। इंडिकेटर्स ओवरबॉट पे ही है, लेकिन अभी भी 96, हाँ इधर इसने और जगह निकाल ली है, छब्बीस दो सौ तक की जगह निकाल ली है। कितनी? बोलिंजर बैंड ने।
ये आ जाए तो सरप्राइज नहीं होना चाहिए, लेकिन आएगा नहीं। चलिए, तो overbought structure as it is maintained है। अब निफ्टी में दो दिन बचे हैं और हम लोग अगर देखें मंथली चार्ट को तो इस मंथ का हाई लो निकाल लेते हैं। दो दिन बचे हैं, एक्चुअली तीन दिन, तीन क्या चार दिन बचे, मंडे को भी निफ्टी चालू रहेगा इस मंथ की क्लोजिंग के लिए। मंथ का क्लोजिंग मंडे को आएगा, अगले मंडे। अब इस महीने का लो है चौबीस सात सौ तिरपन, इस महीने का लो है चौबीस सात सौ तिरपन और इस महीने का हाई है छब्बीस हज़ार ग्यारह। तो सात सौ तिरपन आपको याद होगा कुछ दिन पहले आया था, ठीक है। उसके बाद मार्केट वापस ऊपर आ गया। तो चौबीस सात सौ तिरपन छब्बीस हज़ार ग्यारह, इसे चौबीस सात सौ तिरपन माइनस करो तो इस मंथ की रेंज हो गई आठ पाँच दो बारह सौ अट्ठावन पॉइंट का रेंज हो गया। ट्वेल्व फिफ्टी एट पॉइंट्स निफ्टी ने इस मंथ में प्ले आउट किया है अभी तक, लो से हाई तक, ठीक है। यानी कि इस मंथ के एंड तक 625 पॉइंट गिर सकता है निफ्टी। छब्बीस हज़ार ग्यारह इस मंथ के एंड तक, यानी कि 30 तारीख तक, मैं एक्सपायरी से नहीं बता रहा हूँ। छब्बीस ग्यारह माइनस छः सौ पच्चीस, तो चौ पच्चीस चार सौ तो मिनिमम आपको आ जाना चाहिए इस मंथ में, इस मंथ में मिनिमम, ज़्यादा भी आ सकता है, ठीक है। चलिए देखते हैं। अब मंथली चार्ट आपने देख ही चुके होंगे सब कुछ। अब हम लोग निकालते हैं, क्योंकि परसों एक्सपायरी है, तो एक्सपायरी के हिसाब से ऑप्शन चेन क्या बता रही है। अगर मैं इस वीक का ऑप्शन चेन देखूं तो अभी 1.29 का पीसीआर है, तो ये थोड़ा सा बुल्स को ही फेवर कर रहा है, बियर्स को नहीं कर रहा है, मगर पीसीआर घटा है। तीन अक्टूबर वाला 1.20, 10 अक्टूबर वाला 1.42, 17 वाला कल 1.75 था, ये भी घटा है। तो कहीं ना कहीं यहाँ आज कुछ प्रॉफिट बुकिंग्स हुई है।
छब्बीस सितंबर, ठीक है। कल 1.75 दिखाया था मैंने 17 अक्टूबर वाला। अब आज देखो 26 सितंबर में क्या है, सबसे बड़ा कॉल राइटर ऐसे तो छब्बीस सत्ताईस हज़ार पे खड़ा है, इसका कोई मतलब नहीं है, और पच्चीस हज़ार पे पुट राइटर सबसे बड़ा खड़ा है। लेकिन ये पच्चीस हज़ार और सत्ताईस हज़ार तो कोई ऐसा इवेंट हो, सत्ताईस हज़ार तो इम्पॉसिबल है परसों तक आना, इम्पॉसिबल है, ठीक है। लेकिन पच्चीस हज़ार इम्पॉसिबल नहीं है परसों तक आना, इम्पॉसिबल नहीं है। हम भले ही आज चौबीस नौ सौ पचास के आसपास क्लोज हुए, नौ सौ इकतालीस जो भी है, नाइन फोर्टी के आसपास क्लोज हुए, तो पच्चीस हज़ार आना इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये सत्ताईस हज़ार आना इम्पॉसिबल है। ये कॉल राइटर पूरा पैसा अंदर करेगा। अब इसके बाद सबसे बड़ा कॉल राइटर कौन है? छब्बीस हज़ार वाला, यानी कि छब्बीस हज़ार एक ऐसा आंकड़ा है जो इस एक्सपायरी में अब पार करना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। अब पार करके टिकना बहुत मुश्किल है इस एक्सपायरी में। अब सपोर्ट में सबसे बड़ा पुट राइटर कहाँ खड़ा है? यहाँ पे पच्चीस पाँच सौ पे, यानी कि पच्चीस पाँच सौ हम लोग इस दो दिन में देख सकते हैं, इसके नज़दीक सौ पचास पॉइंट ऊपर नीचे। चांसेस क्या है देखो आप, मैं दिखाता हूँ। ये कॉल राइटर छब्बीस हज़ार वाला आज भी छब्बीस हज़ार ग्यारह का हाई बनने के बावजूद ये पूरी तरह से राइटिंग कर रखा है। देखिए कॉल राइटर यहाँ पे है, पुट पुट राइटर यहाँ पे छब्बीस हज़ार पे। तो अभी भी कॉल राइटर का एज बहुत बड़ा है, मतलब कॉल राइटर ने छब्बीस हज़ार को अच्छे से डिफेंड किया है। अब पुट राइटर का जो सेकेंड एज है, पच्चीस हज़ार को छोड़ दिया जाए तो और सत्ताईस हज़ार को छोड़ दिया जाए तो, तो पच्चीस पाँच सौ पे सेकेंड हाईएस्ट पुट राइटर है, सेकेंड हाईएस्ट। ये पीछे के छोड़ देते हैं, इसे मतलब नहीं है। इस स्क्वायर के अंदर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो पच्चीस पाँच सौ अटेम्प्ट करेंगे ये लोग ले जाने की। अगर कोई बहुत बुरी न्यूज़ आ रहेगी तो दो दिन में हम पच्चीस हज़ार भी देख सकते हैं, लेकिन ये बहुत इम्पॉसिबल जैसी बात है, लेकिन नथिंग is impossible, ठीक है। मगर आप पच्चीस पाँच सौ के लिए आइज एक बार आप लालच ला सकते हो दो दिन में, ये दो दिन में। आज की क्लोजिंग चौबीस नौ सौ चालीस है, पच्चीस नौ सौ चालीस है।
तो मैं यहाँ से अगर बात कर रहा हूँ तो 440 पॉइंट नीचे निफ्टी दो दिन में आ सकता है, सिर्फ टू डेज में। ये मैं एक्सपायरी से रिलेटेड बात कर रहा हूँ, मंथली क्लोजिंग की बात नहीं कर रहा हूँ। मंथली क्लोजिंग आएगी 30 तारीख को, मंडे को, ठीक है। ये दो दिन में मेरा मानना है निफ्टी पच्चीस पाँच सौ को एक बार अटेम्प्ट लेगा, बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि ये चेन जो बता रही है, देखिए ये सत्ताईस हज़ार इम्पॉसिबल है, ब्रह्मांड की कोई ताकत इसको सत्ताईस हज़ार दो दिन में नहीं ला सकती है, कोई भी ताकत कुछ भी कर ले, कुछ भी कर ले, सत्ताईस हज़ार नहीं आ सकता। लेकिन ये हम नहीं बोल सकते कि पच्चीस हज़ार नहीं आ सकता, कुछ भी कर ले। ये सबसे बड़ा जो पुट राइटर है, पच्चीस हज़ार दो दिन में नहीं आ सकता, ये हम नहीं बोल सकते। क्यों? कोई भी एक बैड न्यूज़ आई या कोई बड़ी सेलिंग जो इतने लोग बाई कर रखे इतने दिन से ये निफ्टी को चढ़ा रखे हैं, अगर उनकी सेलिंग आ गई तो दो दिन में पच्चीस हज़ार आना भी पॉसिबल है। लेकिन हम इसको हम एक बार नज़रअंदाज करते हैं, ये दोनों पच्चीस और सत्ताईस को। इसके बाद सबसे बड़ा कॉल राइटर ये है छब्बीस हज़ार और सबसे बड़ा पुट राइटर ये है पच्चीस पाँच सौ। तो इनमें भी ये बड़ा भाई दिख रहा है, ये छोटा भाई दिख रहा है, ठीक है। तो चांसेस है हम इस तरफ ज़्यादा झुकाव रहेगा। हम एक्सपायरी जो होगी निफ्टी की, मैं आपको एक फिगर देता हूँ, पच्चीस चार सौ पचास से लेके पच्चीस छः सौ के बीच में होगी। मैं डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज ज़रूर दे रहा हूँ। ये निफ्टी की एक्सपायरी परसों होनी चाहिए इस रेंज में, बहुत ज़्यादा चांस है इसके बीच में कहीं पे भी। और अगर बहुत वर्स्ट केस में गिरावट ज़्यादा गिरावट आ गई तो पच्चीस हज़ार, लेकिन छब्बीस हज़ार के ऊपर की एक्सपायरी मुझे नहीं लग रही ये परसों की, ठीक है। अब चलिए, बहुत लोग बैंक निफ्टी का पूछते हैं तो चलिए एक बार बैंक निफ्टी भी आज थोड़ा सा देख लेते हैं। बैंक निफ्टी की कल ही मंथली एक्सपायरी है, तो यहाँ तिरपन हज़ार वाला बहुत स्ट्रांगली खड़ा है और ये चौवन हज़ार वाला भी थोड़ा स्ट्रांगली खड़ा हो गया आज। तो इसकी एक्सपायरी तिरपन हज़ार और चौवन हज़ार के बीच में होगी, चौवन हज़ार के ऊपर होना भी मुश्किल है, ठीक है। बहुत ज़्यादा चांसेस है तिरपन पाँच सौ के आसपास इसकी एक्सपायरी होनी चाहिए, इसके आसपास, ठीक है। मैं निफ्टी में ज़्यादा दो दिन में बियरिश हूँ, अगले दो दिन में, और मुझे लगता है कल हम सरप्राइज नहीं होंगे अगर कल कोई सौ डेढ़ सौ पॉइंट का गैप डाउन खुल जाए, गैप डाउन।
क्योंकि ये एक्सपायरी मेरे हिसाब से निफ्टी की पच्चीस चार सौ पचास से पच्चीस छः सौ के बीच में होगी, इसके बीच में होगी। और आज चल रहा है पच्चीस नौ सौ चालीस की क्लोजिंग आई है, ये मेरा मानना है। और अगर कोई बहुत ही बड़ी गिरावट आ गई तो हम पच्चीस हज़ार को भी टेस्ट करने के लिए आ सकते हैं, लेकिन बचे दिन दो ही है, तो 940 पॉइंट थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, इम्पॉसिबल नहीं है लेकिन ज़्यादा लगता है। लेकिन ये 440 पॉइंट मुझे बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लग रहा है ये दो दिन के लिए, ठीक है। तो बस इतना ही आपको आज बताना था, हो गया काम। 940 बैंक निफ्टी आज लगभग 140 पॉइंट माइनस में बंद हुआ है। तो let us सी क्या होता है, दो दिन में बहुत बड़े-बड़े चमत्कार हो सकते हैं। अब पच्चीस हज़ार के लिए क्या करना पड़ेगा निफ्टी को, कोई बड़ी बैड न्यूज़ आजकल में आनी पड़ेगी, क्योंकि परसों एक्सपायरी है। देखिए मंथली क्लोजिंग तो हम तीस तारीख को आएगी, वो हमारे चार्ट के पर्पज से ठीक है, लेकिन जो ट्रेडिंग करते हैं वो लोग का एक्सपायरी परसों ही है, ठीक है। हम जो चार्ट के पर्पज से मंथली क्लोजिंग देखते हैं वो कैलेंडर मंथ के एंड, एंड को मंथली क्लोजिंग माना जाता है, कैलेंडर मंथ के, और एक्सपायरी हमारे लास्ट गुरुवार को मानते हैं। तो देखिए ये मुझे पता नहीं, ऐसा लगता है कि इम्पॉसिबल नहीं है कि ये भी टेस्ट हो दो दिन में, इम्पॉसिबल नहीं है। सॉरी ये निफ्टी का नहीं है, बैंक निफ्टी का है, निफ्टी का इम्पॉसिबल नहीं है कि ये भी टेस्ट हो, सॉरी ये तो होना ही होना है लगता है मुझे। अब ये होना क्यों है, इसका एक और मुख्य कारण मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। पच्चीस पाँच सौ की तरफ क्यों होना है टेस्ट, एक बार देखते हैं। Let us check. यहाँ मैं डेली चार्ट लगाता हूँ तो आप देखो 25, हमारा जो आज की डेट में टेन ई एम है निफ्टी का है, ten E M है, daily ten E M है, डेली वाला, मैं मंथली वीकली नहीं बोल रहा हूँ, daily ten E M है निफ्टी का आज की डेट में है पच्चीस पाँच सौ उनसठ, और डेली ट्वेंटी ई एम है कितना है, ट्वेंटी ई में है पच्चीस तीन सौ उनतीस। तो मैं पच्चीस हज़ार तो नहीं बोलता हूँ, लेकिन तीन सौ उनतीस भी पॉसिबल हो सकता है दो दिन में। और अभी की क्लोजिंग है पच्चीस नौ सौ चालीस। तो ये दो दिन में आपको पूरी मार्केट खुश करने की कोशिश करेगा बियर्स को, जो पूरा महीना रोए हैं, क्योंकि हम चौबीस सात सौ पचास कब थे ये देखिए, चौबीस सात सौ तिरपन का लो बनाया था हमने नौ तारीख को, इस मंथ की नौ नौ चौबीस को हमने चौबीस सात सौ तिरपन का लो बनाया। ये रहा नौ नौ, ये वाला, ये ये नौ तारीख है। अब उसके बाद से कंटिन्यू राइज हुआ और ये पच्चीस छब्बीस हजार आ गया यहाँ से, बारह सौ अट्ठावन पॉइंट भाग गया नौ तारीख के लो से। तो एक तरह से अगर देखा जाए इससे ज़्यादा ही राइज हो चुकी है, ठीक है। तो ये एक बार इधर आना चाहिए। ये ब्रेकआउट लेवल क्या है देख लेते हैं। ये ब्रेकआउट लेवल हो सकता है दो दिन में टेस्ट करना है। ये लेवल है पच्चीस तीन सौ तैंतीस, पच्चीस तीन सौ तैंतीस तक निफ्टी अगर आ जाए तो मैं आश्चर्य नहीं करूंगा दो दिन में। हालांकि बहुत बड़ा टारगेट हो जाएगा, लेकिन पॉसिबल है। दूसरा बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पे आया, ये क्या रेंज है पच्चीस चार सौ बयासी, ये आ सकता है। तो ये पॉसिबिलिटी हम देख रहे हैं। बाकी अब कुछ भोलेनाथ जाने क्या होगा, कहीं कल भी सत्ताईस हज़ार की तरफ भाग जाए, कोई भरोसा नहीं है। लेकिन अति हो गया भाई, अति। ये इलेक्शन रिजल्ट, ये देखिए, ये इलेक्शन रिजल्ट का लो और ये आज का हाई, क्या डिस्टेंस है, चार जून और चौबीस सितंबर, चार जून टू चौबीस सितंबर निफ्टी यहाँ से यहाँ ट्रेवल कर गया। चार जून को ये इक्कीस दो सौ इक्यासी था और आज छब्बीस हज़ार ग्यारह इलेवन, तो लगभग लगभग सैंतालीस सौ पच्चीस पॉइंट, सॉरी चौवालीस, कितना हुआ, इक्कीस दो सौ ग्यारह, छब्बीस हज़ार, हाँ, सैंतालीस सौ बीस पच्चीस पॉइंट भाग चुका है, सैंतालीस सौ पच्चीस के आसपास भाग चुका है। राउंड फिगर बोल रहा हूँ, ये प्लस माइनस थोड़ा सा आप कर लीजिएगा घर पे। सैंतालीस सौ बीस पच्चीस पॉइंट के आसपास भाग चुका है सिर्फ चार जून से लेके अभी तक, चार जून से लेके अभी तक। भाई साहब इतने साल से मैं मार्केट में हूँ, मैंने इस प्रकार की एडेमेंट, एडेमेंट मतलब जिद्दी वाली तेजी कभी नहीं देखी। ये कुछ और ही है जो मेरे को, मेरे जितने भी नॉलेज है उसको फेल करके चल रही है। नॉर्मल सी आप स्टॉक में देखोगे तो सब कुछ ठीक लग रहा है, कोई बढ़ता है कोई गिरता है, वो ठीक है, लेकिन निफ्टी को आप देखो, ये क्या चाल है भाई, ये क्या, व्हाट इज दिस? क्या इंडिया सुपर पावर हो गया क्या इन चार महीनों में? गॉड नोस। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।